सेबी का पूरा प्लान है फ्यूचर ऑप्शन ट्रेडिंग को बंद करना या फिर ऑप्शन ट्रेडिंग से रिटेलर्स को बाहर निकाल देना, यही उनका प्लान है, ठीक है। आप कुछ दिन पहले न्यूज़ सुन रहे थे थर्टी परसेंट टैक्स लगने वाला है फ्यूचर ऑप्शन में, वो जल्दी पता चल जाएगा आप लोग, बजट के बाद पता चल जाएगा। अब वो लोग फ्यूचर ऑप्शन पे नया प्लान कर रहे हैं, ठीक है। उनका जो डेरिवेटिव पैनल है कुछ सजेस्ट किया एडवाइजर टीम को, छः सात प्रपोजल वो लोग रखे हैं, ठीक है। उसमें जो मेजर है मैं आपको शेयर कर देता हूँ, ओके। उसमें जो फर्स्ट मेजर है कि फ्यूचर ऑप्शन में जो लॉट साइज होता है उसको इंक्रीज़ करना। सेकेंड है आप लोग का जो डेली एक्सपायरी है ना उसको बंद करना है, वीकली एक ही बार एक्सपायरी होने वाला, सबका शायद एक ही होगा, ठीक है। एनएसई का नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का एक हो सकता है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का एक हो सकता है, ठीक है, वीकली, ओके। और भी बहुत सारे हैं जो कि स्ट्राइक प्राइस दूर दूर के स्ट्राइक प्राइस को बंद करना, और भी बहुत सारे हैं, ठीक है। जो मेजर है जिसको ऑप्शन ट्रेडिंग जो लोग कर रहे हैं, फ्यूचर ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हैं, उनको जो इंपैक्ट करने वाला वो मैं बताता हूँ। प्लस मेरे हिसाब से जो एडवांटेज है, डिसएडवांटेज होगा ट्रेडर्स के लिए, वो मैं शेयर करता हूँ, ठीक है। पहला जो है आप लोग को पड़ने वाला है मार्जिन। अभी जो मार्जिन अब लॉट साइज अगर बढ़ जाता है, जो एट द मनी आपको अभी फाइव के में हो जा रहा है या सिक्स के में जो भी हो जा रहा है, उस वो हो जाएगा फोर टाइम्स फाइव टाइम्स बढ़ जाएंगे। अगर ये चीज़ होता है, लागू होता है तो four times five times, obvious बात है, लॉट साइज बढ़ेगा तो आपको उतना बढ़ जाएंगे, ठीक है। सेकेंड है आपका जो डेली एक्सपायरी होता है, डेली जो every day fin Nifty, bank Nifty, mid cap Nifty जो एक्सपायरी हो रहा है वो सब एक हो जाएगा, ठीक है, जो ज़्यादातर पता चल रहा है, ओके। आगे धीरे धीरे सब चीज़ क्लियर हो जाएगा, ओके। पहले डीमेरिट्स के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। अभी सोचो जो बंदा नया नया शुरू कर रहा है, ऑप्शन ट्रेडिंग स्टार्ट कर रहा है, वो क्या कर रहा है, छोटा कैपिटल लगाएगा, फाइव के अगर लगाता है, अगर सोचो कि उसका स्टॉप लॉस दस परसेंट का है या पंद्रह परसेंट का है, तो ज़्यादातर उसको लॉस हो के पाँच सौ या हज़ार के अंदर लॉस होगा, ठीक है। तो हज़ार के अंदर लॉस होता है तो वो बियर कर पाएगा कि ठीक है चलो कोई बात नहीं, हज़ार का लॉस हुआ तो मैं प्रॉफिट भी उस हिसाब से कर रहा हूँ, one is three one is two ले रहा हूँ तो प्रॉफिट भी मेरा उस हिसाब से हो रहा है। सोचो किसी को अगर वो लॉट साइज बढ़ के हो जाएगा पच्चीस हज़ार या बीस हज़ार हो जाएगा, अब वो बीस हज़ार में अगर टेन परसेंट लेता है या फिफ्टीन परसेंट लेता है, उसको लॉस होगा ती-, दो हज़ार तीन हज़ार, एक एक ट्रेड में तीन हज़ार का लॉस, वो कभी देखा ही नहीं होगा। अगर कैश मार्केट से स्टार्ट भी किया होगा, फ्यूचर में आएगा, एक, एक दिन में एक ट्रेड में फटाफट आपका तीन हज़ार चला गया, वो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करेगा, वो ट्रेड छोड़ ही देगा, ट्रेड करेगा ही नहीं। इसके वजह से क्या होगा, धीरे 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 रिटेलर्स ट्रेडर्स निकल जाएंगे, आप छोड़ देंगे तो वॉल्यूम धीरे धीरे मार्केट से कम हो जाएगा। लेकिन इसका फ़ायदा भी होने वाला, बताता हूँ कैसे। जो लोग ट्रेडिंग स्टार्ट करते हैं ना, सबसे पहले उनके दिमाग में आता है जीरो हीरो, क्योंकि यूट्यूब पे सब जगह यही भरा हुआ है। आप देखना, मैं बोलता हूँ देखो सब प्रॉफिटेबल नहीं होगा तो अलग बात है, लेकिन ज़्यादातर लोग सुनते हैं ना मेरा घर बिक गया, गाड़ी बिक दी, बेच दिया मैंने, मेरा ये बेच दिया, वो सब ना जीरो हीरो में ही जाता है, सारा पैसा वहीं पे लगता है। तो आपको लगेगा कि जीरो हीरो में कितना ही जाता होगा, छोटा छोटा तो लॉस होता होगा पाँच सौ हज़ार, नहीं गाइस, आपको ये छोटा छोटा लॉस कब बड़ा हो जाता है पता नहीं चलेगा। आपको पता है जीरो हीरो में एक्चुअली क्या होता है? एक वीडियो मैंने रील्स पे अपलोड किया था, उस वीडियो को थोड़ा देखो। अगर आज आप दस हज़ार लगाए होते वो बन गया होता एक लाख रुपया, दस का प्रीमियम सौ तक गया है। ये बोलते हुए बहुत कोई को आप सुने होंगे, वो खुद ट्रेड नहीं किया होगा लेकिन कैलकुलेट कर दिया कि इतना लगाता तो इतना बन जाता। अब वो क्या करेगा, उस दिन को एक्सपेक्ट करके डेली बेसिस पे अपने टारगेट रीच होने के बाद भी एग्जिट नहीं करेगा, उसको लगेगा कि दस गुना पंद्रह गुना हो जाएगा, है ना। अब चार पांच दिन के बाद ये थक जाएगा। उसके बाद वो क्या करेगा, ट्रेड लेते साथ एग्जिट कर देगा और जहाँ पे एग्जिट करेगा उसी दिन ही दस गुना बनेगा। यही होता है ज़्यादातर ट्रेडर्स के साथ। याद रखना गाइस, एक ट्रेडर्स कभी भी बॉटम पे बाय करके टॉप पे सेल नहीं कर सकता। स्टॉक मार्केट समंदर है, एक ग्लास से आपका पेट भरता है तो एक ग्लास से ही सही, अगर आप ज़्यादा पानी पीने जाओगे मार्केट डुबा देगा। इसीलिए हम लोग स्टॉप लॉस का वेट करेंगे या टारगेट का वेट करेंगे। टारगेट मिलेगा स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं, नहीं तो एग्जिट। स्टॉप लॉस मिलेगा exit, done for the day.
देखिए एग्जैक्टली वही होता है। ज़्यादातर ट्रेडर्स को क्या लगता है पता है कि मैं दस हज़ार लेके आऊँगा वो एक करोड़ बन जाएगा बहुत जल्दी और मेरा बहुत बड़ा पैसा बना दूंगा, मैं लैम्बोर्गिनी ऑडी ले लूँगा। ये यूट्यूब से सबको दिमाग में घुस चुका है, ठीक है। याद रहेगा ऐसा अगर डेली होता, डेली भी नहीं, अगर दस हज़ार लगाते डेली बीस हज़ार बन जाता, डेली ऐसा हो रहा होता, आप सोचो आप एवरी डे हंड्रेड परसेंट रिटर्न निकाल रहे हो, जब कैपिटल बढ़ेगा कितना रिटर्न निकाल सकते हो सोचो। ऐसा अगर हो रहा होता मुकेश अंबानी भी अपना बिजनेस वगैरह छोड़ के सब यहीं पे करने लग जाते। सोचो आपका डेली हंड्रेड परसेंट रिटर्न निकल रहा होता, आप सोचो अंबानी अदानी उसके बाद आपका नाम आएगा दिनेश सुरेश, ऐसा नाम आने लग जाएगा। सोचो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ये सब, ये सब इसके चक्कर में रह के कोई फ़ायदा नहीं है, ये होता नहीं है। जब एक्सपायरी कम हो जाएंगे ऑब्वियस बात है लोग जो डेली आके जीरो जीरो कर रहे हैं वो बंद हो जाएगा, वो सबसे एक बेनिफिट है, वो होना चाहिए, ठीक है। अच्छा सेकेंड पॉइंट जो था हम लोग का लॉट साइज। देखो फ़ायदा क्या होगा, लोग जो शुरुआत कर रहे हैं ना स्टार्टिंग में ही घुस रहे हैं कहाँ पे पता है, ऑप्शन ट्रेडिंग में, फ्यूचर ऑप्शन ट्रेडिंग में, वो सबसे बड़ा गलती करते हैं। सबको बताना चाहिए जितना भी ट्रेडर्स को आप उठा लो, जो भी ट्रेडर्स को आप जानते हो उसको उठा लो, सबको ही ना स्टार्ट किए होंगे कैश मार्केट से। कैश मतलब जहाँ पे आप स्टॉक्स पे पैसा लगाते हो, एक एक क्वांटिटी बाय करते हो, दो दो क्वांटिटी बाय करते हो, इंट्राडे करो या स्विंग ट्रेडिंग करो, सबको शुरुआत कैश मार्केट से करते हैं। वो एक बेनिफिट मिलेगा एक ट्रेडर्स को मार्केट को समझने में, चार्ट कैसा काम करता है, चार्ट का बिहेवियर कैसा होता है, मोमेंटम कैसे होता है, लॉसेस कैसे होते हैं, रिस्क रिवॉर्ड क्या होता है, साइकोलॉजी कैसे बिल्ड होता है, वो कैश मार्केट से ऑलरेडी वो सीख जाएगा। जब ये सब सीख जाएगा उसके बाद जब ऑप्शन ट्रेडिंग में आए ना, वो रूल्स को फॉलो करेगा, डिसिप्लिन रहेगा, भाई इतना लॉस होगा तो काटना है, इतना रिस्क रिवॉर्ड मेरे को फॉलो करना है, वो एटलीस्ट मनी मैनेजमेंट ठीक से करेगा ना। इसका फायदा तो है होता है ऑप्शन ट्रेडिंग में। लेकिन ये अभी तक फाइनल नहीं है, ये जो डेरिवेटिव पैनल है अभी एडवाइजर टीम के पास लेके जाएंगे, उसके बाद फाइनल होगा, फाइनल होने के बाद पता चलेगा। लेकिन ये लोग इतना अगर कर लेते, सब अगर सब जितना भी प्रपोजल दिया गया अगर सबको अप्रूव कर देंगे, वो लोग भी पैसा नहीं बना पाएंगे। सभी कैसे पैसा बनाएगा, लोग अगर ट्रेड ही नहीं करेंगे, जो चार्जेस मिलता है वो तो चार्जेस मिलेगा ही नहीं, वो लोग रेवेन्यू कैसे बनाएंगे, प्रॉफिट कैसे होगा उनका। ये चेंजेस वगैरह ठीक है, लेकिन जो लोग कंटिन्यू ट्रेड कर रहे हैं, अभी ऑप्शन में हाथ लग चुका है, थोड़ा बहुत समझ चुके हैं, जो लोग कैपिटल बढ़ाए नहीं है उनको थोड़ा इंपैक्ट करेगा। तो इसलिए लॉट साइज नहीं बढ़ना चाहिए, उतना नहीं बढ़ना चाहिए। बढ़े ठीक है, एक दो गुना तीन गुना बढ़ जाए, लेकिन चार पाँच गुना छः गुना नहीं बढ़ना चाहिए, जो कि बहुत ज़्यादा इंपैक्ट कर लेगा, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आपको क्या लगता है इस कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, आपका ओपिनियन क्या है, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।